बिहार शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव K K Pathak क्या नौकरी से इस्तीफा दे दिए हैं या अपर मुख्य सचिव पद से इस्तीफा दे दिए हैं? एक चिट्ठी भी, एक पत्र भी वायरल हो रहा है। क्या है वायरल पत्र का सच और क्या सचमुच में K K Pathak साहब ने पद या नौकरी से इस्तीफा दे दिया है? आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। लगभग दो तीन दिनों से, यानी कह सकते हैं कि 9 जनवरी से ही शिक्षकों में, आम लोगों में, खास लोगों में K K Pathak की छुट्टी होने की चर्चा जमकर चल रही है। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ सुनील बॉबी और मैंने कल के वीडियो में भी यह बताया था कि K K Pathak कहीं नहीं गए हैं, केवल मात्र छुट्टी पर गए हैं और 17 जनवरी को फिर से बिहार शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के पद पर वापस आएंगे। और आज भी मैं कह रहा हूं कि सब कुछ ठीक ठाक रहा तो K K Pathak अपर मुख्य सचिव बिहार शिक्षा विभाग में वापस अपने पद पर आएंगे, बशर्ते सरकार की ओर से ना कोई तबादला हो और ना उनके द्वारा अपनी छुट्टियों को बढ़ाया जाए। आपको सुनकर काफी अचरज लग रहा हो, होगा कि सभी जगह ब्रेकिंग खबर चलाए जा रहे हैं कि K K Pathak की छुट्टी हो गई, K K Pathak ने नौकरी से इस्तीफा दे दिया, K K Pathak ने अपने पद अपर मुख्य सचिव पद से इस्तीफा दे दिया। पत्र के हवाले से भी यह कहा जा रहा है, सोशल मीडिया पर भी भरा पड़ा हुआ है। आखिर होगा भी तो क्यों नहीं, क्योंकि पत्र का अंतिम पंक्ति में लिखा गया है कि स्वतः परित्याग करता हूं, यानी पद का प्रभार स्वतः परित्याग करता हूं। इसी बात को समझना है कि क्या इसमें सच्चाई है। मैं कह रहा हूं कि मात्र वह पत्र प्रभार का प्रतिवेदन है और कुछ भी नहीं है। आप देख रहे हैं इस पत्र को, इस पत्र में सीधा कहा गया है, ऊपर में ही लिखा गया है कि प्रभार प्रतिवेदन, और नीचे में भी लिखा गया है कि पटना के यानी कि अपर मुख्य सचिव शिक्षा विभाग पटना के पद का प्रभार स्वतः परित्याग करता हूं। इस बात पर ही टिप्पणी हो रही है कि प्रभार स्वतः हम परित्याग कर रहा हूं, परित्याग कर रहा हूं, यानी कि खुद K K Pathak अपने पद का त्याग कर रहे हैं। इसका सीधा मतलब यही निकल रहा है। लेकिन अगर जब आप इस प्रतिवेदन पर गौर कीजिएगा तो बहुत सारे चीज लिखा हुआ है। हम आपको बता दें कि पत्र में ऊपर लिखा हुआ है कि प्रभार प्रतिवेदन, जबकि ऐसा नहीं होता। आप किसी भी जानकार लोग से पूछिएगा या आपके संपर्क में कोई आईएएस होंगे या कोई उच्चाधिकारी होंगे, उनसे पूछिएगा कि क्या जब प्रभार दिया जाता है तो इस तरह का पत्र होता है या नहीं। तो यह मात्र केवल प्रभार का पत्र है, प्रतिवेदन है। लिखा गया है पत्र में कि अधोहस्ताक्षरी मैं K K Pathak पद का और 1990 समान प्रशासन विभाग बिहार पटना के अधिसूचना संख्या एक पी एक हज़ार चार दो हज़ार इक्कीस और एक मुख्य बिंदु दिया हुआ है सा और प्र 590, यहीं पर रुकना है। आखिर 590 में क्या है, इसका मतलब क्या है, यहीं पर मतलब स्पष्ट हो जाता है कि जब कोई पदाधिकारी उच्चाधिकारी जो मुख्य जगह पर हो तो जब वह लंबी छुट्टी पर जाते हैं तो पूरा का पूरा प्रभार देकर जाते हैं। तो वह स्वतः छुट्टी लिए थे तो स्वतः अपने पद का परित्याग किया गया, जहां पर दूसरे को प्रभार दिया जाता है। दिनांक 9/1/2024 के आलोक में, आ, में आज दिनांक 9/1/2024 के अपराह्न में अपर मुख्य सचिव शिक्षा विभाग बिहार पटना के पद का प्रभार स्वतः परित्याग करता हूं। सामान्य प्रशासन विभाग की अधिसूचना संख्या एक पी एक हज़ार चार दो हज़ार इक्कीस पाँच सौ नब्बे दिनांक नौ एक दो हज़ार चौबीस दृष्टि दिव्य। और यह पत्र का प्रतिलिपि जो है मुख्य सचिव बिहार सहित विकास आयुक्त, माननीय मुख्यमंत्री के प्रधान सचिव, प्रधान सचिव सामान्य प्रशासन से लेकर सभी निदेशक शिक्षा विभाग बिहार पटना को सूचनार्थ और आवश्यक कार्रवाई हेतु दिया गया है। तो इस पत्र को वायरल किया जा रहा है, खबरें बनाई जा रही है और शिक्षकों में भी यह चर्चा है, शिक्षा विभाग के अधिकारियों में भी यह चर्चा है कि K K Pathak की छुट्टी हो गई। K K Pathak ने खुद पद का परित्याग कर दिया है। कुछ लोग तो इतना तक कह रहे हैं कि वो नौकरी से ही इस्तीफा दे दिए हैं, नौकरी से ही परित्याग कर दिए हैं। कुछ लोगों का मानना है कि नहीं, वो अपने पद का परित्याग किए हैं। लेकिन कल भी मैंने बताया था, जो आपने आज वीडियो देखा है, कहा था मैंने कि नहीं, वह मात्र छुट्टी पर गए हैं, उनकी छुट्टी 14 जनवरी तक था, जो दो दिन और बढ़ा दिया गया, 17 जनवरी को आएंगे। सब कुछ ठीक ठाक रहा तो वह 17 जनवरी को फिर से शिक्षा विभाग लौटेंगे, बशर्ते सरकार के द्वारा उनको अन्य विभाग में तबादला नहीं हो, बशर्ते वह और छुट्टी न बढ़ाएं तो 17 जनवरी को के के पाठक साहब जरूर वापस आएंगे। दिक्कत किन्हें है, यह भी आज चर्चा है। शिक्षक क्या खुश हैं या नाराज हैं? तो शिक्षकों का बहुत बड़ा ग्रुप जो है वह इस बात से अचरज में है कि आखिर अचानक चल गए, आखिर तो सब कुछ बदल रहा था, हम लोग को क्या दिक्कत था, मात्र एक दो बिंदुओं पर दिक्कत थी, कुछ बोलने कुछ लिखने पर पाबंदी लगाई गई थी, छुट्टियों का छुट्टी लिस्ट जो पहले का था उसमें बदलाव कर दिया गया, छुट्टी कम कर दिया गया, स्कूल टाइमिंग का समय बदा-, बदल दिया गया, मात्र इतना ही था और किसी प्रकार का कुछ नहीं था। बदलाव हो रहे थे, शिक्षकों का सम्मान वापस मिल रहा था और जो स्कूल जाते ही नहीं हैं, स्कूल से भागे रहना चाहते हैं, उनको तो तकलीफ होगा ही। लेकिन कुछ लोगों का यह भी कहना है कि के के पाठक साहब को प्रेशर दिया जा रहा था, प्रेशर में थे, दबाव बनाया जा रहा था। आखिर किन लोगों के द्वारा दबाव बनाया जा रहा था या आप बखूबी जान सकते हैं, इसमें कोई कहने और बताने वाली बात नहीं है। लेकिन मैं फिर दावे के साथ कहता हूं कि ये अगर इस पत्र के हवाले को देकर अगर आप कह रहे हैं या मान रहे हैं कि <coughs> K K Pathak अपने पद या नौकरी से इस्तीफा दे दिए हैं तो यह गलत है। पत्र में स्पष्ट है कि के के पाठक मात्र छुट्टी पर गए, वो भी 16 जनवरी तक, 17 जनवरी को फिर से वापस आएंगे। खैर सच्चाई क्या है, चाहे तो 1 से 2 दिनों में क्लियर हो जाएगा या फिर 17 जनवरी का आप इंतजार करिए। भले ही बाद में कुछ और हो जाए हम नहीं कर सकते हैं, लेकिन जिस पत्र के हवाले देकर लोग यह कह रहे हैं कि K K Pathak की छुट्टी हो गई है, वह दबाव में आकर अपने पद का परित्याग कर दिए हैं, तो दबाव बन सकता है, बन रहा होगा, वह अलग मुद्दा है। लोग मान रहे हैं कि उन पर दबाव बनाया जा रहा था। तो ये तो कन्फर्म है कि ऑनेस्ट पदाधिकारियों में से थे और यह था कि उनके टेबल, उनका कार्यालय से कोई भी भ्रष्टाचार गुजर नहीं सकता था, वहीं रुक जाना पड़ता, गलत नहीं होता। यह आज बहुत बड़ा तबका भी मान रहा है कि यही सरदर्द हो सकता है, गलत पर पाबंदी अंकुश लगाना। आम लोग, शिक्षक भी यही चाहते हैं। शिक्षकों का शोषण करना लोगों का बंद हो गया। बहुत सारी बातें हैं जो कहने लायक कह सकते हैं, लेकिन आप समझ रहे हैं हर बात को। लेकिन हम इस बात को बताने आए हैं कि वह मात्र प्रभार का प्रतिवेदन है, कोई इस्तीफा वाली बात नहीं है। अगर जानकार लोग से अगर बात करें तो वह कन्फर्म करेंगे कि यह मात्र केवल प्रभार का प्रतिवेदन है, जो आईएएस अफसर लोग, बड़े पदाधिकारी लोग, बड़े जिम्मेवार लोग इस तरह से अपने प्रभार को देते हैं ताकि जिन्हें प्रभार मिले वह स्वतंत्र रूप से कोई भी पत्र या कोई भी आदेश निकाल सकता है। तो बस आप इंतजार कीजिए कि मैं सही बोल रहा हूं या गलत, लेकिन विश्वास रखिए K K Pathak shiksha Vibhag में फिर वापस 17 जनवरी को आ रहे हैं। बस इन्हीं बातों के साथ अपनी बात को समाप्त करता हूं। आपको क्या इन्फॉर्मेशन है, आपको क्या जानकारी है इस पत्र को हवाले के लेकर आप क्या कहना चाहते हैं, कमेंट करके बताइए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।